हाय दोस्तों, welcome to my YouTube channel. काफ़ी बच्चों ने मुझे बताया कि सर आप एक वीडियो उस पर बनाइए कि किसी substation का जो क्वेश्चन आता है एग्ज़ाम में वो किस पर्पज़ से आता है, कैसे आता है। तो यहाँ एक क्वेश्चन मैंने एग्जांपल का ही लिया है आपकी बुक से, उसे मैं सब समझाते हुए आपको बता रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि किस हिसाब से क्वेश्चन आपका बनेगा। यहाँ क्वेश्चन कहा गया है कि एक ग्रामीण क्षेत्र है, कैसा है भाई? एक ग्रामीण क्षेत्र है, पोल माउंटेन substation के लिए बनाना बता रहा हूँ मैं। एक ग्रामीण क्षेत्र है, ठीक, इलेक्ट्रिक सप्लाई उसको देना है और उसके लिए जो ट्रांसफार्मर है वो 100 केवीए का है, ठीक, 100 केवीए का हमारा ट्रांसफार्मर है और क्षेत्र कैसा है, ग्रामीण है, ये भी देखना है। और कितने, ये तो ट्रांसफार्मर की रेटिंग हो गई, कितने केवी की सप्लाई आ रही, 11 केवी की सप्लाई आ रही है और कन्वर्ट किसमें हो रही है, 0.4 केवी में। कितने हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी है ये, तो ये तो उसकी पूरी रेटिंग हो, ये तो पावर हो गई, ये वोल्टेज की रेटिंग हो गई, फ्रिक्वेंसी हो गई और ये फेज हो गया। थ्री फेज का पोल माउंटेन, कौन सा, pole mountain electric, pole mountain electric, ठीक है, substation स्थापित करना है, ठीक है। substation के लिए आवश्यक सामग्री की सूची बनाना है, ठीक, क्या बनाना है, आवश्यक सामग्री की सूची बनाना है। सामग्री के कुल मूल्य का यहाँ एस्टिमेशन है, ये गलत लिखा हुआ है, ठीक, यहाँ जो वर्ड है इसका कोई मतलब नहीं है, यहाँ इसका एस्टिमेशन या आंकलन करना है, ठीक, इस वर्ड पे मत जाइएगा, यहाँ मूल्य का एस्टिमेशन करना है, ठीक है। फिर यहाँ substation का संस्थान कास्ट, या ये देखिए substation का संस्थान कास्ट का मूल्यांकन करना है। तो अब केवल क्वेश्चन में केवल इतना ही, दो ही वर्ड पूछा है, एक सूची बनाने के लिए कहा है और सामग्री का मूल्य बनाना है, तथा क्या करना है, इसकी टोटल कास्ट, substation के संस्थान की कुल लागत को पूछा है। इसी में कह सकता है कि रेखा चित्र भी दर्शाइए, यहाँ ए और बी ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन ये कह सकता है कि पोल माउंटेन यानी ये, ये आपका substation है उसका रेखा चित्र या प्लान डायग्राम दर्शाना है। तो अब यहाँ क्वेश्चन आपका कैसे बन जाता है देखेंगे। लोड दिया हुआ है, आप यहाँ से क्वेश्चन को शुरू कर देते हैं, यहाँ से हल करना शुरू कर सकते हैं कि पावर आप निकाल सकते हैं, या क्वेश्चन को थोड़ा सा और आगे बढ़ा के इस तरीके से यहाँ से शुरू कर सकते हैं, कहाँ से, एजप्शन से, या फिर इसी को पूर्वानुमान लिखा जा सकता है, इसी को क्या कह सकते हैं, पूर्वानुमान करके बताया जा सकता है। तो क्वेश्चन देखो जहाँ से इस बुक में शुरू किया मैं वहीं से बताते हुए आपको चल रहा हूँ। यहाँ देखिए इलेक्ट्रिक substation का लोड कितना है भाई, 100 केवीए का। कैसे मुझे पता चला, यहाँ दिया हुआ है। तो ये टोटल लोड मैंने अभी बताया कि पावर को बताया कि केवीए में दिया हुआ है, ठीक, यहाँ ऐसा वाट में नहीं दिया बल्कि केवीए में दिया है, किलो वोल्ट एम्पियर कह सकते हैं इसे, ठीक है। तो एचटी की वोल्टेज जो रखा है ग्यारह केवी की दे रखा, यहाँ जो हमारा ये केवीए दे रखा है इससे हम करंट निकाल लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमें इसकी जो इक्विपमेंट लगाना है उसमें उसकी रेटिंग क्या होगी, ठीक है। जैसे हमारा सर्किट ब्रेकर हो गया, ठीक, सर्किट ब्रेकर तो वोल्टेज पर होगा, सीटी वगैरह की जो रेटिंग जो कहेंगे या जो भी उपकरण लगाएंगे उनकी रेटिंग का हमें क्लियर पता चल जाएगा। और आगे की जो केबल हम लगाएंगे सेकेंडरी साइड की केबल, उसको भी आसानी से पता किया जा सकता है। तो यहाँ इलेक्ट्रिक substation का जो लोड दे रखा वो सौ के वी ए का है, ठीक। एस टी का वोल्टेज ग्यारह के वी का है। एस टी इलेक्ट्रिक करंट को अगर मैं निकालता हूँ, यहाँ पे हाई ट्रांसमिशन बोलते हैं, ठीक, हाई ट्रांसमिशन लाइन कह सकते हैं। उधर का जो आपका करंट निकालना है तो टोटल सौ के वी ए, पावर तो सेम है, आपको बताया भी जाता है कि जो ट्रांसफार्मर होता है उसकी पावर रेटिंग क्या हो जाती है, सेम होती है। हालांकि कुछ लॉसेस होते हैं पर प्रैक्टिकली नहीं होता, लेकिन फिर भी उसे मानते हैं कि कांस्टेंट है। तो यही पावर आपकी सेकेंडरी के लिए भी हो जाएगी और यही पावर आपकी प्राइमरी के लिए भी हो जाएगी। तो प्राइमरी साइड एस टी है आपका, तो यहाँ इलेक्ट्रिक करंट निकालेंगे तो सौ के वी, के वी के ऊपर रख दिए, root three into eleven. Formula क्या हो जाता है, पी अपान आपका जो फार्मूला होता है मैं लिख के बता रहा हूँ आपको। पावर का जो फार्मूला होता है P equal to root three V I cos phi होता है। यहाँ से अगर मैं आई निकालता हूँ तो P upon root three V cos phi हो जाएगा। यहाँ पे कास फाई की जो वैल्यू दे रखा उसे यूनिटी मान रखे हैं। यहाँ अगर मैं लिख दूँ कास फाई को पूर्वानुमान में लिख सकते हैं कि वो एकांक है, यूनिटी है, इसकी वैल्यू एक है। पी आपके पास दिया है सौ के वी एम और वी आपके पास दिया है ग्यारह के वी का। तो इस फार्मूले में अगर पुट करते हैं तो जो आपका देखेंगे इधर आया हुआ है, यहाँ फार्मूले में पुट किए, कास फाई की वैल्यू पे यहाँ मल्टीप्लाई करके एक लिख सकते हो, अन्यथा छोड़ सकते हो। जब यूनिटी मान लिया तो उसका वन से मल्टीप्लाई करना कोई ज़रूरी नहीं हो जाता है। ऐसे ही एल टी के लिए निकालेंगे तो पावर तो उसकी सेम है एल टी के लिए भी। यहाँ वोल्टेज आपका परिवर्तित हो जाएगा, पॉइंट फोर के वी हो जाएगा। देखेंगे यहाँ पे जैसे दिया हुआ था ये आपका अब्लिक करके जो दिया हुआ ये आपका सेकेंडरी का वोल्टेज है। यहाँ से एल टी की करंट आ जाएगी, ये दोनों करंट एम्पियर में हो जाएगी। प्राइमरी करंट आपकी इतनी आ गई, सेकेंडरी करंट जो आ गई वो इतनी आ गई। क्योंकि सेकेंडरी में वोल्टेज, सेकेंडरी का जो वोल्टेज है वो कम हुआ है, प्राइमरी का जो वोल्टेज है वो अधिक है, ठीक। अब मैं आगे की ओर चलता हूँ, इसके देखेंगे करंट निकालने से पहले भी हमारे ये क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता था। हम करंट निकालें, जैसे करंट निकालने के पहले भी क्वेश्चन हमारा आसानी से बनाया जा सकता था, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती इस क्वेश्चन के लिए, हम उसे पूर्वानुमान में आसानी से लिख सकते थे, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे पूर्वानुमान में दे रखा परिकल्पनाएं, क्या दे रखा भाई, परिकल्पनाएं, इसे मैं थोड़ा सा और दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, परिकल्पनाएं, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ परिकल्पनाएं लिखा हुआ आपको समझ में आ रहा होगा।
ठीक, ये हमारा परिकल्पना है या इसी को आप पूर्वानुमान, एजप्शन कुछ भी कह सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे जो जो बातें दी हुई हैं उसे मैं आपको समझाता हुआ चल रहा हूँ। ठीक, अच्छे से देखिएगा, छोटा कर लिया मैंने और ये ठीक। चलिए देखिए, यहाँ दे रखा substation 9 मीटर लंबे आरसीसी पोल की डबल संरचना पर आधारित है। यहाँ मैंने 9 मीटर का आरसीसी पोल है, ये पीसीसी लिख लिखा हुआ है, ठीक, पीसीसी कहें आरसीसी कहें आप पूर्वानुमान में यहाँ पे कुछ कहा नहीं है, क्वेश्चन में देखेंगे क्वेश्चन में क्या कहा है, हम उस पर जाते हैं। क्वेश्चन में हमारा क्या कहा है, क्वेश्चन में ऐसा कुछ भी नहीं कहा है कि किस टाइप का हमारा क्या लेना है, पोल लेना है। तो अब यहाँ पे इसीलिए हमने यहाँ पे दिखा दिया कि हमारा किस टाइप का है, यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारा पीसीसी पोल है। आरसीसी पोल ले सकते हैं, ट्यूबुलर पोल ले सकते हैं, कोई भी आप पोल ले सकते हैं, उसकी आप यहाँ पे दिखाया बता, यहाँ पूर्वानुमान में आप उसे लिख के दिखा देंगे। ठीक, अब क्या कहा है दूसरा हमारा क्या है, ग्यारह केवी की निर्वतमान लाइन का terminal pole sub station installation से इंस्टॉलेशन स्थान से 20 मीटर की दूरी पर है। अब यहाँ दे दिया कि जो हमारा substation बनेगा उससे जो एक और पोल है, दो पोलों के बीच में कनेक्शन, उसे मैं बना रहा हूँ, देखेंगे। देखिए जैसे हमारा ये हमारा पोल माउंटेन substation का फिगर बनेगा यहाँ से, तो यहाँ एक पोल नया बनेगा। इस पोल से अगर मैं कहूँ इस पोल से ये जो दूरी दे रखा वो 20 मीटर का दे रखा, कितने का दे रखा, इस पोल को कह रहे हैं कि हमारा यहाँ से कनेक्शन लिया जाएगा और ये हमारा पोल वाला जिस पे हमारा substation लगाया जाएगा वो वाला पोल है। तो यहाँ से ये जो दूरी दे रखा वो 20 मीटर का दे रखा। ये किसमें मैंने मान लिया, पूर्वानुमान में मैंने मान लिया। किसमें मान लिया, पूर्वानुमान में। अगर इसे आप नहीं भी मानते हैं तब भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक, इलेक्ट्रिक substation के प्रत्येक 50 केवीए के दो आउटपुट सोर्स प्राप्त किए जाने हैं। यहाँ पे जो आउटपुट सोर्स है substation के जो हमारा है, इसके 50 केवीए के दो आउटपुट सोर्स हमारे प्राप्त किए जा रहे हैं, या कह सकते हैं कि दो इसमें हमारे अलग-अलग की पावर जा रही है। ये ऐसा आपके बुक में दिया हुआ है। अगर यहाँ पे मैं कहूँ कि दो के बजाय तीन भी ले जा सकते हैं, क्योंकि आपका थ्री फेज़ का है तो तीन अलग-अलग आपकी क्या हो जाएगी, फेज़ हो जाएंगी, और प्रत्येक फेज़ की जो पावर होगी वो इतना दिखाया गया है। ठीक, तो ऐसा भी लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे जो मेनली आपका जो, जो था पूर्वानुमान में लिखने योग्य बात थी वो ये थी। ठीक, इन दोनों को अगर आप नहीं लिखते हैं कोई दिक्कत नहीं, बल्कि इसके स्थान पे आप लिखा जा सकता है कि जहाँ की ये जो पावर वाला जो था कास फाई वो आराम से लिख सकते हैं। ठीक है, और क्या चीज़ें लिखी जा सकती हैं इन पे कि जो एंड पोल है इस तरीके से बता, बता सकते हैं कि जो अंतिम सिरे हैं उसे अर्थिंग किया जाएगा। अंतिम या कह सकते हो कि जो हमारा ये पोल है वो substation जो है उसे अर्थ किया जा सकता है। तो ऐसी कुछ बातें लिखी जा सकती है इसमें पूर्वानुमान में। ठीक है, देखिए इसके बाद ये वाला प्लान हमें बनाना है। यहाँ पे हमारा जो पोल दिखाई दे रहा है ये पीसीसी पोल है। इस प्लान को बहुत अच्छे से देखिएगा, मैं फिर से बता दे रहा हूँ, देखिए क्या क्या इसमें इक्विपमेंट लगे हुए हैं, फिर देखते चलिएगा, ठीक है। इस प्लान को आप अच्छे से एक बार देख लीजिए, मैं बताता हुआ चल रहा हूँ, ठीक है। हम इस प्लान को जैसे ही बना लेंगे उसके बाद हम बनाएंगे आवश्यक सामग्री की सूची। देखिए कि ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में देखिए एक बात नहीं कहा गया था, इसलिए मैंने यहाँ पे ये नहीं, जो आपका क्वेश्चन था मेन क्वेश्चन की ओर अगर हम चलते हैं, पुनः क्वेश्चन की ओर चलते हैं, दिखाते हैं हम आपको। क्वेश्चन में देखेंगे केवल दो ही बातें कहा था उसने, इसलिए इस बुक में क्वेश्चन में दो बातें कौन कौन सी कहा, आवश्यक सूची बनाना था और उसकी टोटल कास्ट की गणना करना था, यही केवल दो बातें कहा था। अगर इसमें तीसरी बात भी कह दे, उसके लिए मैं अलग से वीडियो नहीं बना रहा हूँ, इसी वीडियो में मैं बता दे रहा हूँ, सामान्यतः तीसरी बात भी इसमें इंक्लूड करता है। जब भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा तो डिजाइन का क्वेश्चन है तो सामान्यतः जो भी क्वेश्चन बनेगा उसमें प्लान डायग्राम को भी इंक्लूड करता है। तो इसलिए जब मैं प्लान डायग्राम को भी इंक्लूड करेगा तो जो भी मैंने फिगर आपको दिखाया, इस फिगर को भी आपको बनाना पड़ेगा। ये फिगर है, अच्छी तरीके से देखेगा, इसे मैं लास्ट लेक्चर में बनाया था उसको ही मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखेंगे क्या क्या चीज़ें लगा हुआ। अब मैं जब मटेरियल लिस्ट बनाना चल रहा हूँ तो मैं एक एक चीज़ें आपको दिखाता हुआ चलूँगा, ठीक है। देखेंगे हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल सामग्री का एस्टिमेशन करना है हमें, या यहाँ सीधा सीधा आप लिख सकते हैं मटेरियल लिस्ट। जब मटेरियल लिस्ट हमने यहाँ पे मटेरियल उसकी क्या कर रहे हैं, एस्टिमेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पे पहला बात कह दिया कि 9 मीटर का पीसीसी पोल, यहाँ आरसीसी पोल भी आप कह सकते हैं। कितनी संख्या देखेंगे, ये मटेरियल लिस्ट इस प्रकार से बनती है, क्रम संख्या, सामाजिक सामग्री का नाम विवरण सहित, या फिर इसे इंग्लिश में लिख रहे हैं तो name of material with specification, आवश्यक सामग्री, मात्रा, इकाई, ठीक, यहाँ अलग अलग आवश्यक सामग्री, यहाँ पे यहाँ इस बात को हटा सकते हैं, या क्वांटिटी केवल, या फिर यूनिट ले सकते हैं, रेट, प्राइस और रिमार्क या टिप्पणी, ऐसा मैंने भी पहले बता चुका हूँ। देखो यहाँ पे यूनिट जो दे रखा है, यहाँ इकाई का जो मतलब है कि वो किलो के भाव है, संख्या में है, ठीक, मीटर में है या सेट के हिसाब से वो बात यहाँ लिखी जाएगी। तो पहला बात इसमें लिख रहा कि 9 मीटर का क्या है, पीसीसी पोल है, तो उसकी संख्या कितनी है, दो। यहाँ आरसीसी पोल मैंने फिगर में बनाया था, तो देख लीजिए कि दो उसकी संख्या है या नहीं है, तो ठीक दिखाते हुए चलते रहे हम आपको। देखिए ये एक पोल और दो पोल, आरसीसी पोल कितने हैं या पीसीसी पोल कितने हैं, दो, एक पोल दो पोल, ठीक। और इसका जो रेट दे रखा, रेट आपको दिखाई दे रहा होगा कि जो रेट है वो आठ सौ पचास रुपये एक पोल के हिसाब से है। सामान्यतः अगर आरसीसी पोल ले रहे हैं तो यही पोल आपका दो हज़ार रुपये का हो जाता है, ठीक। फिर उसके बाद क्या है, ग्यारह के we disc insulator, यहाँ पे देखेंगे दो है तो मल्टीप्लाई करके यहाँ पे निकाल लिए हैं। यहाँ फिर कह रहा है ग्यारह के वी का डिस्क इंसुलेटर है, फिटिंग के सहित में है। तो देखेंगे डिस्क इंसुलेटर हमारा कहाँ लगा हुआ है वो भी हम आपको दिखाते हैं। डिस्क इंसुलेटर हमारा कहाँ लगा है देखेंगे, यहाँ पे एक दो तीन, यहाँ देख लीजिए, फिर से मैं इधर पीछे करके दिखा रहा हूँ, ठीक। यहाँ देखिए, यहाँ आपके एक दो तीन आपके क्या है, डिस्क इंसुलेटर हैं, ठीक। आगे की ओर मैं चलता हूँ, फिर क्या है, तीन है। देखिए क्वांटिटी देखिए, रेट अपने हिसाब से भर लीजिएगा एक बार बाद में देखिए, रेट छः सौ रुपये का है एक, ठीक। फिर यहाँ पे ग्यारह के वी का T P M O switch है जिसकी रेटिंग है सौ एम्पियर, उसकी संख्या कितनी है एक। दो बातों पे ध्यान, ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ये और ये, ये आपका ऊपर नीचे हो जाएगा, कोई इससे फ़र्क ज़्यादातर नहीं पड़ेगा रेट पे, लेकिन ये दो बातें जो आपको बहुत ध्यान रखना, नाम ना छूटे और उनकी मात्रा ना छूटे। तो अब इसको अभी देख लो कितनी है, ठीक, यहाँ पे भी मैं दिखा दे रहा हूँ कितना है। देखेंगे T P M O switch यहाँ है, ठीक, ये प्लंजर को खोलने या बंद करने के लिए T P M O switch, ठीक। आगे की ओर मैं चलता हूँ, फिर देखेंगे यहाँ इधर आपका फिर नेक्स्ट आपका आ जाएगा क्या, ग्यारह K V T B M O switch हो गया। High voltage fuse set, high voltage fuse set आपका हो गया, देखेंगे वो बात, हाई वोल्टेज का फ्यूज सेट उसकी संख्या कितनी है ये भी मैं दिखा दे रखेंगे। फ्यूज सेट हमारे यहाँ बंधा हुआ है, एच टी फ्यूज, यहाँ देखेंगे एक दो तीन हमारे यहाँ फ्यूज है, इन तीनों के फ्यूजों के सेट को एक नाम दे दिया जा रहा H T fuse, high voltage का फ्यूज, ठीक है, वो एक सेट लिखा गया है पूरा। सेट का मतलब तीनों, जैसे टी पी एम ओ का तीन प्लंजर थे ऐसे इसका भी एक सेट कहा गया है। आगे की ओर दिखाते हैं हम क्वेश्चन को, आगे के लिए चलते हैं, देखेंगे फिर हमारा क्या है, देखेंगे इस वाले में सौ के वी ए का, यहाँ से देखेंगे सौ के वी ए का हमारा है ट्रांसफार्मर है, वही रेटिंग दिखा हुआ है ग्यारह by zero point four K V distribution transformer है, उसकी क्वांटिटी कितनी है एक, और एक इसको दे रखा है दो लाख रुपए का। सामान्यतः अगर आप एक लाख रुपए भी कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ये प्राइवेट में अगर लेते हैं तो महंगा पड़ जाता है, गवर्नमेंट से लेते हैं तो सब्सिडी मिल जाती है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक। अब यहाँ पे देखेंगे वो कहाँ लगा हुआ है, ये आपका है ट्रांसफार्मर, इसकी रेटिंग जो दे रखा वो आपका कितने का दे रखा, सौ के वी का दे रखा है ये ट्रांसफार्मर एक, ठीक। आगे की ओर मैं चल रहा हूँ, एम एस चैनल, यहाँ पे देखेंगे चैनल देखेंगे कितने कितने उसकी अलग अलग साइज में दे रखा है। माइल्ड स्टील के चैनल दे रखे हैं एक सौ पच्चीस पैंसठ इंटू आठ एक दे रखा, दूसरा दे रखा कि सौ इंटू पचास इंटू आठ, और तीसरा दे रखा एम एस का एंगल आयरन दे रखा, ये इतने का दे रखा अलग पचहत्तर इंटू पचहत्तर इंटू तो इंटू आठ का। तो ये तीनों चीज़ें आपकी कहाँ लगाई गई हैं, आप ज़रा फिगर की ओर देखते हैं।
देखेंगे, फिगर की ओर मैं ले चल रहा हूँ, कहाँ है ये देखेंगे। एक तो यहाँ लगाया गया है जिस पे आपका ट्रांसफार्मर रखा गया है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, तीन इधर और एक ऊपर सबसे ये चौथा। देखेंगे अगर आपको केवल ट्रांसफार्मर वाले हिस्से को अभी मैं छोड़ रहा हूँ तो इधर आपका देखेंगे तो एक दो तीन और ये चार, एक दो तीन और एक चार, तो इनको मीटर में दे रखा है। किसमें दे रखा है? मीटर में दे रखा है। आप चाहें तो नंबरिंग करके लिख सकते हैं, ठीक। देखेंगे ये मीटर में दे रखा है तो 2.24 मीटर का, यहाँ देखेंगे रेट में मीटर में दे रखा, ऐसे इसको ऐसे इसको, तो ये आपके हो गए एम एस चैनल। समझ में आया आपको? एंगल जो है ये चार मीटर का दे रखा है और यही एंगल आपका है, दो दो मीटर के जो एंगल होंगे यही आपके लगाए जाएंगे किसके लिए? ट्रांसफार्मर को रखने के लिए। एम एस चैनल जो है दो ऊपर ही और एक जो आपका देखेंगे यहाँ दो दो मीटर के कुल मिला के होंगे। देखेंगे दो मीटर का एक, दो मीटर का एक, चार और एक पाँच। क्वांटिटी अभी मैंने गिनवाई थी, आपको भी पाँच दिखाई दे रहा था। देखेंगे एक दो तीन चार और एक पाँच। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हुआ? चलिए मैं आगे की ओर चलता हूँ। फिर देखेंगे हमारा क्या है, पोल क्लैंप है। क्लैंप पोल कितनी है भाई, संख्या उसकी दे रखा है सोलह। तो क्लैंप देखेंगे कहाँ कितने लग रहे हैं, ये भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। क्लैंप देखेंगे किन किन जगहों पे लगेंगे। यहाँ पे क्लैंप लगेगा, यहाँ पे इन सबको बांधने के लिए हमारा क्या लगेगा, क्लैंप लगेगी। यहाँ पे बोल्ट जैसा ही होगा, इनको कसा जाएगा इन जगहों पे। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि पोल का क्लैंप बोल्ट लग सकता है। ये देखेंगे इन जगहों पे हमारा क्या पोल का क्लैंप लगेगा, ठीक। आगे की ओर चलता हूँ। डेंजर प्लेट, ये भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। Danger plate, barbed wire, stay wire, तीन चीज़ें देखेंगे, डेंजर प्लेट, बारबेड वायर और स्टे वायर। देखेंगे डेंजर प्लेट एक लग रहा, केवल एक पे लगा रहा, ठीक। बारबेड वायर साठ मीटर, बहुत ज़्यादा रखा है, इसे कम भी किया जा सकता है, ठीक। स्टे वायर चार, तो देखेंगे ये दोनों बातें यहाँ पे देखेंगे। स्टे वायर एक मैंने इधर बनाया हुआ है, एक इधर बनाया है। यहाँ एक पोल पे दो स्टे दे रखा है, तो दो स्टे इधर, दो स्टे इधर। अगर आप इसे दो ही दिखाते हैं तब भी आपका गलत नहीं होता है, ठीक। बारबेड वायर ये होता है आपका कटीले तार, देखेंगे यहाँ पे भी मैंने लिखा है बारबेड वायर, तो इसकी संख्या दे रखा है उसने साठ मीटर, इधर भी लगेगा इधर भी लगेगा। तो ये आपका कम किया जा सकता है, पंद्रह या पंद्रह या बीस मीटर में भी काम चलाया जा सकता है, वो डिपेंड करता है कि कितना आप इस पर लपेटे दे रहे हैं, ठीक है। आगे की ओर मैं चलता हूँ। डेंजर प्लेट, डेंजर प्लेट को भी दिखा दे रहा हूँ। देखेंगे डेंजर प्लेट यहाँ ग्यारह के वी की है, इसे बोलते हैं डेंजर प्लेट। मैंने कहीं लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है, देखेंगे ये है आपका डेंजर प्लेट, ठीक। आगे की ओर मैं चलता हूँ।
पाइप अर्थिंग, पाइप अर्थिंग की यहाँ पे दो सेट कहा गया है, एक सेट बहुत आपके लिए सफिशियंट है, दो लिखना, चूँकि इस क्वेश्चन में वोल्टेज बहुत ज़्यादा था या सौ के वी का, इसलिए एक एसेंशियल स्पेयर में एक एक्स्ट्रा अर्थिंग बनाने की व्यवस्था की गई, इसमें एक भी आपके लिए बहुत सफिशियंट है। तो देखेंगे ये है आपकी अर्थिंग, यहाँ मैंने दिखाया हुआ, फिर से देख लीजिए ये आपकी क्या है, अर्थिंग। मैं और अच्छे से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये देखेंगे ये क्या है आपकी अर्थिंग है। क्लियर है, यहाँ मैंने बनाया है पाइप अर्थिंग। क्लियर, आगे की ओर मैं चलता हूँ, ठीक, देखेंगे अब इस तरफ मैं आपको जब दिखाता हूँ तो नेक्स्ट आपका क्या आ जाएगा भाई, देखेंगे इधर लो वोल्टेज का फ्यूज सेट क्या है भाई, नेक्स्ट पॉइंट है लो वोल्टेज का फ्यूज सेट, ये कहाँ लगेगा ये भी देखेंगे आप, ये आपका लगेगा लो वोल्ट, तीन चीज़ें देख लीजिए एक साथ देख लीजिए, लो वोल्टेज का फ्यूज सेट और A C S R conductor 80 metre. मैंने आपको अभी क्वेश्चन में बताया था कि 20 मीटर आपकी दूरी दे रखा है, तो चार आपके जाएंगे आर वाई बी और एक आपका न्यूट्रल का, इसलिए आपका कितना है 80 मीटर का है। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ ये जो देखेंगे कंडक्टर दिखाया गया है ऊपर इन पे डिस्क पे ये आर वाई बी करके देखेंगे, ये आर वाई बी करके कंडक्टर दिखाया गया, इसकी लेंथ दे रखा है, ये ए सी एस आर कंडक्टर होगा, कैसा होगा, ए सी एस आर को कंडक्टर होगा, तो इसको भी दिखाया गया। और यहाँ पे फ्यूज़ देखेंगे इस वाले में बनेगा, यहाँ पे देखेंगे ये फ्यूज़ का सिंबल दिखाई दे रहा होगा, यहाँ लिखा हुआ है एल टी फ्यूज, तो इसकी जो संख्या है वो भी आपको इसमें दिया हुआ है, देखते चलिएगा एल टी फ्यूज, ठीक। यहाँ आगे यहाँ देखेंगे एल टी फ्यूज यहाँ पे दो ले रखा है, क्योंकि देखेंगे दो अलग अलग इसमें फेज निकाल रहा था। शुरुआत में मैं दिखाता हूँ क्वेश्चन को क्या कहा था, देख लीजिए, शुरुआत में इसे पूर्वानुमान में ले रखा था पचास के वी के दो आउटपुट सोर्स निकाल रहा था, यहाँ तीन अगर निकालेंगे तो तीन, जो यहाँ क्वेश्चन जो मेरा यहाँ पे मैंने जो इस क्वेश्चन को बनाया था इसमें देखेंगे तीन फेज मेरे निकल रहे हैं आर वाई बी के, इसलिए एक दो और तीन यहाँ लिखा गया है और ये न्यूट्रल लिंक है। क्लियर हुआ? चलिए आगे की ओर चलता हूँ। और क्या दिया हुआ भाई, और दिया हुआ है मेरा, ये भी देखेंगे हम, स्टोर पैड दे रखा है। स्टोर पैड कहाँ होता है ये भी आप देखेंगे, स्टोर पैड की संख्या कितनी दे रखा है, यहाँ पे देखेंगे स्टोर पैड की संख्या दे रखा है दो, और सीमेंट कंक्रीट का अनुपात दे रखा है एल एस लमसम, ठीक। तो यहाँ पे देखेंगे स्टोर पैड कितना है, ये देख लीजिए, स्टोर पैड कहाँ आपका लगाया गया है, यहाँ पे लगता है। यहाँ देखेंगे यहाँ आपका जो पोल होता है, ठीक, यहाँ जो पोल होता है इस पोल के पास में इस कंक्रीट को जमाने के लिए लगाते हैं स्टोर पैड बोलते हैं। तो यहाँ पे इस फिगर में नहीं बनाया, इंक्लूड किया था, यहाँ पे स्टोर पैड होता है, ठीक है।
इसी पे यहाँ पोल के पास में इस तरीके से होता है। यहाँ अगर मैं कहूँ तो ये इस तरीके से इसको जमा दिया जाता है, ठीक, इसे बोलते हैं स्टोन पैड, ठीक। आगे की ओर मैं चलता हूँ, फिर देखेंगे हमारा क्या है, एल्युमिनियम की यहाँ पे देखेंगे केबल कोर है, पंचानवे एम एम स्क्वायर, पंचानवे एम स्क्वायर साढ़े तीन कोर की पीवीसी एल्युमिनियम केबल है, पाँच मीटर ली गई है। ये कहाँ लगाया जाएगा ये भी आप देख लीजिए कि एल्युमिनियम की केबल कहाँ लगाई जा रही है, अच्छे से देखेंगे। ये लगाई जा रही है एल्युमिनियम की केबल यहाँ से। ये बात मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि ये केबल से भी काम चलाया जा सकता है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक केबल बॉक्स तक एल्युमिनियम की केबल आएगी जो उसकी रेटिंग दे रखा है, और ये पाँच मीटर लिया जा रहा है, ठीक। इसको यहाँ पे देखेंगे लिखा गया है केबल बॉक्स, ये केबल बॉक्स है, यहाँ से जो आएगी वो केबल आएगा, ठीक। आगे की ओर मैं चलता हूँ। ग्यारह के वी के डिस्क इंसुलेटर क्लैंप सहित हैं और कितनी है, तीन। और ग्यारह के वी का पिन इंसुलेटर है, ठीक, वो कितने हैं आपके, तीन। तो यहाँ पे देखेंगे पुनः डिस्क लिया है, बल्कि आप यहाँ पे डिस्क नहीं बल्कि पिन इंसुलेटर ही लिया जा सकता है। अगर ऊपर के ऊपर वाला देखते हैं हमारा कौन सा लिया था, ऊपर की ओर मैं देखता हूँ, अगर वो, वो हमारा पिन रहा होगा तो यहाँ पे डिस्क, यहाँ गलत है, यहाँ दो पिन लगेंगे, यहाँ ये भी पिन होगा, ये भी पिन होगा, डिस्क नहीं लगाया जाता सामान्यतः। देखेंगे यहाँ पे अगर डिस्क नहीं लगाया जाता, यहाँ पे पिन होगा, यहाँ भी पिन, यहाँ भी पिन, तो एक दो तीन इधर पिन, एक दो तीन इधर पिन, एक दो इधर पिन, नौ पिन इंसुलेटर लगेंगे, ठीक। यहाँ पे देखेंगे तीन पिन इंसुलेटर, तीन पिन इंसुलेटर यहाँ पे दिया है, जब जबकि यहाँ पे क्या कहेंगे तीन तीन तीन, नौ आपके क्या लगेंगे, पिन इंसुलेटर लगेंगे। यहाँ पे डिस्क लगाया गया है तो डिस्क वो आपका गलत दे रखा है, ठीक है। आगे की ओर चलते हैं, फुटकर सामग्री दे रखा। फुटकर सामग्री में जैसे क्या चीज़ें, अब देखिए यहाँ पे देख लीजिए एक बार क्या चीज़ें छूट रहा है, वो आपके किसमें आ जाएंगी। ये अर्थिंग स्ट्रिप थी, ये पत्ती थी अर्थिंग का जो वायर आएगा ये भी आपका अर्थ वायर अगर यहाँ पे कहेंगे वो आपका फुटकर सामग्री में हो सकता है, ठीक। और यहाँ पे और जैसे लाइटनिंग अरेस्टर था, ये भी अगर आप लगाते तो यहाँ पे भी ये चीज़ छूट रहा था, जंपर वायर था ये भी छूट रहा था। तो कुछ चीज़ें इसमें छूट रही है, अगर उसे भी आप अगर अच्छे से बढ़ाना चाहते हैं तो उसे बढ़ाया जा सकता है। यहाँ पे सारी चीज़ें दिखाई गई है। तो अब हुआ क्या देखेंगे, मैं क्वेश्चन को यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ, वीडियो बहुत लंबी हो जा रही है। अब हम करेंगे क्या, यहाँ पे देखेंगे रेट भी अच्छे से मैच करा लीजिएगा, एक बार मैं फिर से पूरा दिखा दे रहा हूँ, देख लीजिएगा, रेट मैच कराते हुए चलिएगा, वीडियो को पोज कर कर करके, ठीक। यहाँ आगे की ओर मैं चल रहा हूँ, देखिए यहाँ रेट, तो ये जो पैसा आएगा, ये मूल्य वाला जो पैसा आएगा, इन सभी पैसों को जोड़िएगा, तो जोड़ लेंगे तो क्या आ जाएगी, टोटल कास्ट आ जाएगी। कौन सी, मटेरियल के लिए, मटेरियल, टोटल मटेरियल कास्ट आ जाएगी। तो मटेरियल कास्ट अब उसमें दस परसेंट लेबर चार्ज और तीन से या पाँच परसेंट आकस्मिक व्यय जोड़ के क्वेश्चन को फाइनल ऑप्शन तक पहुंचाया जा सकता है कि यहाँ हमारा टोटल जो रिक्वायर्ड है आपके आगे टोटल कास्ट वहाँ तक क्वेश्चन को किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन आप ध्यान रखेंगे, इसमें चूँकि यहाँ पे इतना ही बताया गया क्योंकि इसमें दो ही बात थी, ठीक, यहाँ से नया क्वेश्चन शुरू हो जा रहा। इसमें दो बात इसलिए थी, देखेंगे कि केवल दो ही बात इसमें पूछा हुआ था, तीन बातें पूछता तो आपका क्वेश्चन जहाँ तक मैंने इस वीडियो में बताया है वहाँ तक पहुँच जाता। फिलहाल आपको देखेंगे अगर मेन बात यही थी कि जो भी व्यक्ति, जो भी लड़का इस फिगर को बहुत अच्छे से याद है तो इसमें लगने वाले मटेरियल का नाम भी उसे लगभग लगभग याद होगा और वो क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकता है। तो ये वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ और substation टॉपिक जो भी है वो भी यहीं ख़त्म होता है। अगर कोई भी अगर दिक्कत अगर किसी स्टूडेंट को आएगी तो बता दीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो भी किसी उस प्रॉब्लम पे इसी के मैं बता दूंगा। उम्मीद करता हूं कि ये वाला टॉपिक आप लोगों को समझ में आया होगा। धन्यवाद।